दोस्तों आपके लिए लेकर आएं एक ऐसा वशी करण का शक्तिशाली तोटका जिसे करोडों लाखों लोगों ने आजमाया है और सबका काम हुआ है दोस्तों ये तोटका कभी भी खाली नहीं जाता है तो आपसे भी विंतिय हाथ जोड़कर कि आप इसे किसी भी गलत काम के लिए इस्तमाल ना करें और अगर आपके मन में कोई अच्छी भावना है आप किसी को अपने वश में करना चाहते हैं तो आप इसे जरूर आजमाएं क्योंकि ये बहुत ही शक्तिशाली उपाय है जिससे आप जिसे भी अपने वश में करना चाहते हैं वो सिर्फ एक रात मे आपके वश में हो जाएंगे, अगर आप किसी लड़की को वश में करना चाहते हैं, या किसी पुरुष को अपने वश में करना चाहते हैं, ये हर एक पर अच्छे तरीके से काम करता है दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको जरूरत होगी एक नीमू की, जैसा कि मैंने ए लाल रंग का मार कर लिया है, आपके पास अगर मार करना हो तो आप लाल रंग का पैन ले सकते हैं, अब आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको इस नीमू पर अपना नाम लिखना है, और जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं, उनका नाम लिखना है, मान लिजे कि अ आपको लिखना है लड़की का नाम, लड़की का नाम मान लीजे अगर सविता है, हम सविता को अपने वश में करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप लिखेंगे सविता, इस तरह से मैंने सविता लिख दिया और इधर मैंने रमेश लिख दिया, अब आपको इन दोनों की ठीक बीच में यहाँ पर लिखना है एक प्लस का साइन लगाना है, यहाँ पर प्लस का साइन लगाएंगे और साथी साथ आप इधर की तरफ याने की सविता और रमेश जहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर भी एक प्लस का साइन बना देंगे, अब यह आपका नीम्बू जिस प तरह से स्वास्तिक का निशान बना लेना है लाल पैन की सहायता से ही आप स्वास्तिक का निशान एक इधर बना लीजे और ठीक उल्टे साइड में यहां पर एक स्वास्तिक का निशान आपको इधर भी बनाना है यह आपका नीबू बनके तयार है जो आप जिससे कि आप किसी को भी अपने वश में कर पाएंगे अब आपको इसके उपर सिंदूर लगाना है तो सबसे पहले जहां पर आपने लड़की का नाम लिखा था वहां पर आप सिंदूर इस तरह से लगा दीजे और इसी तरीके से आपको रमेश के उपर भी सिंदूर लगा देना है तो दोस्तो आपको इस मंत्र का उच्चारन करना है 108 बार दोस्तों मंत्र ध्यान से सुनिए गलत मंत्र का उच्चारन मत कीजिएगा सही मंत्र बोलेंगे तभी ये उपाय काम करता है मंत्र है ओम चामुंडाय वश्यम कुरू कुरू स्वाहा पहली लाइन है दूसरी लाइन है ओम सविता जो की हमने नाम लिखा है ओम सविता वश्यम कुरू कुरू स्वाहा ये मंत्र है दो लाइनों का जो आपको 108 बार इसका उच्चारन करना है उसके बाद दोस्तों इसे आप किसी ऐसी जगे पर रख दीजिए तो दोस्तों इस मंत्र का जब आप पूरी तरह से उच्चारन कर है तो सविता के बिल्कुल बीच में आपको इस सुई को मींगू के अंदर डाल देना है इस तरह से इसे डालेंगे और मंत्र करते-करते ही आपको इसे अपने हाथ में रखना है आप इसे सीधे हाथ में रखिए और मंत्र का उच्चारन करते रहिए जब आप 108 बार मंत्र कर चुके होंगे उसके बाद आप इस सुई को इसमें से निकालिए और इसे ठीक इसके अपोजिट में आने की अगर आपने यहां पर इसे डाला था तो इसके ठीक अपोजिट में यहां पर जहां पर की आपका नाम लिखा हुआ है वहां पर भी आपको इस सुई को इसे डाल दे लेना है उस समय आपको इस मंत्र का जाप 21 बार दुबारा करना होगा जो मंत्र मैंने आपको बताया ओम gözवार सभी ता Jetzt इस मंत्र को 21 बार पड़ते हुए इस नीम्गू को आप बहते हुए जल्में प्रवाहित कर दे और एक बात और ध्यान रखें दोस्तों कि जब आप महां से वापस आ रहे हों तो पीछे मुड़के ना देखें रास्ते में अगर आपको कोई भी ऐसा इंसान मिले जो आपको जानता है तम भी आप उससे बात ना करें सीधा अपने घर पर आएं और उसके बाद अपने हाथ पैर अच्छे से धोलें इस तरह से दोस्तों सिर आपर हो जाएगी तो दोस्तों ये तो था उपाय आज हमने जो आपको बताया इसका आप उप्योग करकर कि देखी यह आजमाया हुआ हूँ नुस्खा है शक्तिशाली टोटका है जो मैंने आपको बताया इसको बहुत सारे लोगों में आजमाया है और सबको इसका लाव मि तो आप भी इसे कीजिए और हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमें लिखके बताइए कि आपको इसका कितना फायदा हो